महराष्ट, मध्यपरदेश, राजस्थान, बिहार और हिमाचल परदेश आसमानी आफद की ऐसी मार छेल रहा है जो आज से दस साल पहले के दारनात में ही देखने को मिली थी इतनी बारिश, इतना पानी, फसले तभा हो गई, घर तूट गए, पुल उखड गए, पुल तूट गए पेड़ों के हाल मत पूछे, मवेश्यों की जान नहीं बची लगातार मौत का आलम बढ़ता जा रहा है, चोवन से अधिक मौते ही माचल परदेश में हो गए लेकिन ऐसी बार्ड आती क्यों है, हर वर्ष ये आलम झेलना क्यों पड़ता है, इस तभाई को क्यों हम इस्विकारना पड़ता है, इसके पीछे का कारण नमाज आपको बताते है भारत तीनों और से समुंद्र, अरपसागर, हिन महासागर और बंगाल की खाड़ी से खिरा है, भारत की जियोलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का कहना है कि भारत के तीनों और से समुंद्र से घिरे होने के कारण बाड़ की विविशिका को लेकर भारत ज्यादा समवेधन शी कई दवाव शेत्र बनते हैं जिसके कारण सामाने बारिश भी भारी बारिश में बिदल जाते हैं। वर्ड बैंक की एक रिपोर्ट में कहा गया कि दुनिया भर में बार्ट से होने वाले कुल मौतों में से 20% अकेले भारत में होती है। पारिश होने पर नदियों में पानी तेजी से बढ़ता है और ये बाढ़ का रूप ले लेता है। यम्मु कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्राखंड में लगातार तीज बारिश और बाढ़ किस्ति थी बनी रहती है। भारी नुकसान हुआ, लोगों की जान चली गई, फसले तबाह हो गई और नदियां उफान पे है। इसके बाद पानी नदी के तटकु पार करता है, तेरी से नीचे की और बहता है और रास्ते में आने वाले सभी घर, सभी लोग यहां तक की मवेश्यों के जुंड तबाह हो जाते हैं।